नमस्कार दोस्तों, स्टडी विथ मस्ती चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। और आप जैसा कि जानते हैं कि आज जो है 19 सितंबर 2021 है और संडे के दिन, और UPPSC GIC, UPPSC द्वारा जीआईसी प्रवक्ता का एग्जाम हुआ है। तो हम लोग देखेंगे दोस्तों ये 1 से 40 तक ये सभी पेपरों में GS के क्वेश्चन आए हुए थे। तो इन GS के क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, बाकी का तो सब्जेक्ट वाइज डिफर करेगा। तो देखिए इसमें कह रहा है, पहला क्वेश्चन था the concept of ecosystem was first put forth by, तो इसका हो जाएगा एजी टांसले। इकोसिस्टम का कंसेप्ट जो है पहली बार एजी टांसले द्वारा दिया गया था। और इसमें जो देख रहे हैं कि इनइक्वालिटी वायरस ग्लोबल रिपोर्ट 2021 जो है पब्लिश की गई है ऑक्सफैम द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट हो, ए, ए करेक्ट हो जाएगा आपके यहाँ पर, यहाँ पर सी और यहाँ पर ए हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का कौन सा अनुच्छेद राज्य को निर्देशित करता है कि वे उद्योग के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता सुनिश्चित करें? तो ये मैं पहले से टिक कर लिया हूँ, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा 43 ए। उद्योग के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता सुनिश्चित करें। और उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र जो है दोस्तों ये मथुरा में है। और महाराजगंज में कुछ लोग इसको मार रहे हैं, तो महाराजगंज में गिद्ध संरक्षण केंद्र बनाया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है बताइए, तो थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं। तो ये उत्तर प्रदेश का जो दोस्तों 7.33% है। बारहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन था? सी रंगराजन। अभी जो दोस्तों पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहे हैं, लेकिन ये बारहवें वित्त आयोग का पूछा हुआ था। अब देखिए salt tolerant crop, salt tolerant crop यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों चुकंदर, शुगर बीट।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सम्मिलित होने के लिए सुभाष चंद्र बोस को किसने प्रेरित किया? तो चितरंजन दास और M K Gandhi. Option D correct हो जाएगा दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। दिल्ली के किस सुल्तान ने अमानवीय दंड देना बंद कर दिया था? तो ये फिरोज शाह तुगलक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर क्या है, अंगूर से शराब बनती है, दूध से मक्खन बनता है, पानी से ऑक्सीजन बनता है, लेकिन मृत्यु से रोग नहीं होता है, रोग से मृत्यु हो जाती है। तो यही जो है दोस्तों आपका आंसर होगा, यही विषम है। चलिए आगे चलते हैं। और उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर मार्च 2020 को राज्य के जीडीपी और प्रति व्यक्ति आय के मामले में शीर्ष पर है? तो शीर्ष पर नोएडा है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, बी करेक्ट होगा, नोएडा। कन्नौज पर महमूद गजनी के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? महमूद गजनी के आक्रमण के समय वहां का शासक जो था दोस्तों राज्यपाल था। अब इसमें देखिए पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में मोटे अनाज वाली फसलें उगाई जाती हैं? तो यहाँ पर ए और बी में डाउट है, आप इसको देख लेंगे। और मैं इस पर जाऊंगा ऊंचाई वाले क्षेत्र में, इसमें डाउट है, ठीक है ना, इसको आप लोग ए और बी में से देख लेंगे। अठारह सौ उनतीस में अंग्रेजों के विरुद्ध खासी जनजाति विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? खासी जयंती या गारो जो हुआ था, ये, ये पहाड़ियां हैं मेघालय में, तो इसमें तीरोत सिंह, तीरथ सिंह कहा जाता है, तीर, तीरोत सिंह भी इनको कहा जाता है, तो इस तरह से प्रोनाउंस किया जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सूर्य ऊर्जा का कारण है नाभिकीय संलयन, फ्यूजन रिएक्शन। हड़प्पीय पुर, पुरा स्थल बनवाली किस नदी पर स्थित है? तो बनवाली दोस्तों घग्गर नदी पर स्थित है। और ये निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का एक लोक नृत्य है? तो लोक नृत्य कौन सा है? जयता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये देखिए ये मिलाने को दिया हुआ था कहाँ कहाँ से, इसमें दोस्तों ऑप्शन बी करेक्ट है। लाइए मैं आपको मिला करके बता देता हूँ। आयरन और इटाबीरा, ए फोर हो जाएगा, आयरन और इटाबीरा हो जाएगा, और बी थ्री हो जाएगा। मैग्नीज जो है चियातुरा, बी थ्री हो गया, और सी टू हो गया कॉपर जो सडबरी, और एक बच गया दोस्तों डी फर्स्ट। वाइपा जो है ये बॉक्साइट, वाइपा बॉक्साइट हो गया।
तो इस प्रकार से दोस्तों ऑप्शन बी आपके यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन दर उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश पर जोड़ा गया कर्तव्यों को? तो ये सबसे आसान क्वेश्चन है, स्वर्ण सिंह समिति। और वह कौन सा मुगल बादशाह था जो अंग्रेजों का पेंशन भोगी बना? प्रथम मुगल बादशाह, तो ये शाह आलम था, इलाहाबाद की जब संधि हुई थी उस समय। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर इसका बीस आंसर होगा। कैसे होगा देखिए, हो क्या रहा है यहाँ से चलिए तो चार तिहाई बारह दो चौदह और नौ तिरी सत्ताईस तीन सत्ताईस दो उनतीस, तो गुणे तीन प्लस दो का चल रहा है इसमें इक्वेशन दोस्तों। तो इसी तरह से छत्री अठारह दो बीस, ऑप्शन सी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश से होकर भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है? तो ये होगा दोस्तों मिला लिया हम, जाम्बिया से नहीं गुजरती है, उसके बाद केन्या, युगांडा और गैबन से जाती है। इसमें देखिए राज्यसभा की सीटों का देखना था तो उत्तर प्रदेश में इकतीस है, ये, ये सही है, हिमाचल प्रदेश में भी तीन सही है, छत्तीसगढ़ में पाँच सही है, लेकिन असम में दोस्तों छः के जगह पर सात सात सीटें हैं, तो यही आपका सुमेलित नहीं है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश में कौन सा प्रमुख उद्योग नहीं है? तो ऑटोमोबाइल, कपड़ा, चीनी, सीमेंट ये सब है। अब देखिए भारत निर्माण योजना का संगठक नहीं है, तो दोस्तों ग्रामीण सड़कें, रूरल रोड्स, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन और रूरल ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई, लेकिन रूरल इंडस्ट्रीज नहीं है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। सिराज ए हिंद कहा जाता था, क्या कह रहा, मध्यकाल में उत्तर प्रदेश के किस जनपद को शिक्षा का केंद्र होने के कारण सिराज ए हिंद कहा जाता था? ये कहा जाता था दोस्तों जौनपुर को। ये गुप्तकालीन मंदिरों में कौन सा उत्तर प्रदेश में अवस्थित है? गुप्तकालीन मंदिर ये पर शब्द पर फोकस करिएगा, तो ये देवगढ़ का दशावतार मंदिर। और ये उत्तर प्रदेश में विधान परिषद वित्त विधेयक कितने दिनों तक विलंबित कर सकती है? तो चौदह दिन तक दोस्तों। भारत में म्यूचुअल फंड को निम्नलिखित में से किस संस्था के द्वारा विनियमित किया जाता है? तो सेबी के द्वारा।
और ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की गई थी 2016 में। अब देखिए दोस्तों, ताप विद्युत गृह और राज्य दिया हुआ है, इसमें जो है बाढ़ जो है बिहार में है, लारा जो है छत्तीसगढ़ में है और कुडगी कर्नाटक में है, जबकि गडरवारा जो है दोस्तों ये मध्य प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश में ना होकर मध्य प्रदेश में है। तो यही आपका क्या है आंसर हो जाएगा, गडरवारा मध्य प्रदेश। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। खड़ी फसल की कटाई करने से पहले अगली फसल की बुआई करना कहलाता है रिले क्रॉपिंग। चलिए और आगे बढ़ते हैं। ये आरबीआई द्वारा कितने बैंकों पर जुलाई 2021 में नियमों के उल्लंघन के लिए जुर्माना लगाया गया? चौदह बैंकों पर। बाणभट्ट ने हर्षचरित में किस मौर्यकालीन शासक का उल्लेख किया है? ये बृहद्रथ होगा दोस्तों। ये ऐसे है दोस्तों, देखिए इसमें बहुत लोग कंफ्यूज कर रहे हैं। इसमें <clears throat> मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था और पुष्यमित्र शुंग जो है दोस्तों कूट रचना करके बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की स्थापना करता है। तो यही बात कहता है हर्ष बाणभट्ट जो हर्षचरित्र में कहता है कि बृहद्रथ की हत्या करके पुष्यमित्र शुंग जो है शुंग वंश की स्थापना करता है। ऑप्शन बी, तो यही बृहद्रथ आता है। अब देखिए देसलपुर जो है दोस्तों ये गुजरात में है। उसके बाद हुलास, आलमगीरपुर और मंडी जो है दोस्तों ये उत्तर प्रदेश में है। तो अनुच्छेद के तहत उत्तर प्रदेश में महाधिवक्ता की नियुक्ति होती है, एडवोकेट जनरल। एडवोकेट जनरल अनुच्छेद एक सौ पैंसठ हो गया दोस्तों। इसमें देखिए बैंक में उपभोक्ता सेवाओं में सुधार का सुझाव देने के लिए निम्नलिखित में से किस समिति का गठन किया गया था? उपभोक्ता सेवाओं में, तो उपभोक्ता सेवाओं के लिए गाईपुरिया समिति थी दोस्तों। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। जीएसटी परिषद का अध्यक्ष कौन है? तो ये वित्त मंत्री होते हैं आपके निर्मला सीतारमण जी हैं। इसमें देखिए उत्तर प्रदेश में कौन सी अनुसूचित जनजाति वाराणसी जनपद में नहीं पाई जाती है? तो ये हो जाएगा सहरिया।
आगे देखिए चालीसवां क्वेश्चन का रहा दोस्तों, 2021-22 के संघीय बजट प्रस्ताव छह स्तंभों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इसमें सम्मिलित नहीं है? तो इसमें दोस्तों ये जो विलेज इकोनॉमी वाला है, स्ट्रेंथनिंग विलेज इकोनॉमी, ये नहीं है। ह्यूमन कैपिटल है और innovation and research well being है, लेकिन विलेज इकोनॉमी के बारे में नहीं कहा गया है। तो ये दोस्तों हो गए जीएस के 40 क्वेश्चन। तो इसको आप लोग मिला लीजिए और फिर अपना सब्जेक्ट का क्वेश्चन मिला करके बताइए, तो फिर कट ऑफ का अनुमान लगाया जाए दोस्तों। चलिए, तो आज वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर करें ताकि आपके मित्र तक भी पहुंचे, और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के Icon को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। आप सभी को पुनः धन्यवाद।